गोपाल भण्ड देखिये गोपाल भण्ड यह है धोड़ा खटा धोड़ा मिठा सची बाते कहाणी में लिप्टा खुशियों की लोगत लेकर हसी का तफा बोलेगा गोपाल भण्ड आएगा गोपाल भण्ड देखिये गोपाल भण्ड यह है गोपाल भण्ड ऐसा चरित्रा बड़ा ही पिछीत्रा धुमक धुमक कर करे देखो नित्ता ऐसा चरित्रा कानों से सुनो जरा छुप छाप सुचो जरा आखो से देखो जरा महराज आप क्यों आज उदास लग रहे हैं? कोई तकलिफ है क्या महराज आपको दुसमानों का डर है क्या नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं तो कशी से समाचार आया है क्या समाचार अगले दिन मेरे गुरुदे बाएंगे ये तो बहुत अच्छी बात है तो आप इस बात को लेकर क्यों परेशान है परेशन नहीं होंगा तो क्या होंगा कल गुरुदे आ रहे है और वो साकाहरी है मांसाहरी का सेवन नहीं करते है उनके लिए साग सब्जिया बजर से खरिद के मंगवाना होगा वरने तुम लोग समझ रहे हो क्या होगा तब तो हमारे महरानी को बहुत परिशानी होगी उससे बड़ा परिशानी कि ये बात है गुरु देविके समने हमें सरमिन्दा हो ना होगा हाँ ठीक बुल रहे हो आप परेशान मत हो ये महरा गुरु देविके भोजन के लिए सारा समन में बजर से खरिद के लाऊंगा आप रगु को मेरे साथ भेज दिजीएगा सब में ला दूंगा ये सब तुम महरानी से जा के पुछलो और हाँ तुम्हें खरीदरी करने के लिए जो भी पैसों के जरूरत परेगा तुम दिवानजी से ले ले ना में कह दूंगा जी महराज महरानी इतने सारा सामन खरिदने के लिए ये की पुरा टोकरी भड़ जाएगा रगु तुम इतने सामन ले जा पाऊंगे हाँ आप साथ में रहेंगे तो ले जा पाऊंगा चलो जल्दी जल्दी चलो बजर चलते हैं जल्दी चलो महराज काशी से गुरुदेव आ अगए है आ गए है चलो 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 आईए आईए गुरुदेव आईए आपके आने से मेरा महल पवित्र हो गया आपका मैं कैसे सुक्रिया आदा करू आये नहीं नहीं मैं एक सन्यासी हूं राजमहल मैं नहीं रहूँगा मैं ठीक है गुरुदेब तो फिर आप बगीचे में चलिये वहाँ पे एक कुटिया है अच्छा ठीक है वेटी वो ही चलो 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 सारी खरिदारी हो गई है चलो रघू अब चलते हैं हाँ चलिये चलिये तुम्हारा ये कुटिया बहुत सुन्दर है साफ सुन्दर और ठंडा है बहुत अच्छा है जी गुरुदेब आप यहाँ पे धर्म कथा सुनाएंगे हमें इसी लिए कुटिया बनवाई थी अच्छा इसी लिए अच्छा बेटी बहुत देर हो गई है अब मैं ना कर पुचर करूँगा बेटी नहीं नहीं गुरुदेब आप इतने दूर से आये हैं पहले कुछ खा लीजिए फिर इस नान कीजिएगा बनिये रानीमा गुरुदेब और उनके शिश्य के लिए कुछ फल लाकर दे दो जैसे आग गया रानीमा पर नाम रानीमा फल लेकर आई हो यहाँ पे रख दो हाँ यह क्या दासी तुम पत्ते में क्यों लेकर आई हो सोने के थाली नहीं है क्या हे महरानी लेकिन हमारे बिदुशक जी बोले है पत्ते में लाने के लिए हमारा गुपाल बोला है लेकिन क्यों पड़ना महराने, पड़ना महराज, हम लोग गुरुदेब से मिलने आये हैं, आउ सकते हैं? हाँ, आओ, अंदर आओ गोपाल, तुम ऐसा क्यूं किये हो? क्यूं रानी मा? तुम दाशी को सोने के थाली में फल लाने से क्यूं मना किये हो? महरानी मैं महला के सुना था की, गुरुदेब महल में ना रहे कर, कुटिया में आका रहे रहे हैं, और गुरुदेब सन्यास धर्म अपना ये है, इसलिए वो सोने के थाली में खा नहीं सकते, इसलिए मैं दासी से कहा था, पत्ते में फल ले जाए, मैं सही कह रहा हूँ न कि कह रहे हो, मैं एक सन्यासी हूँ, मेरे नजर में सोने का थाली और पत्ता एक समान है, मैं पत्ते में नहीं खा सकता, लेकिन मेरा सिसे तो खा सकता है, उससे क्यों नहीं थिए, वो आपका इससे है, गुरुदेब भविश्य में आगे चल कर, उन्हें भी आप जैसा, आग चलकार सन्यासी बनना होगा, इसलिए उनको भी पत्ते में दिया था, ताकि अभी से उन्हें पत्ते में खाने का आदत हो जाए, हाँ, तुम बिल्कुल सही कह रहे हो, लेकिन तुम जानते हो, यह एक धनी परिवार का लाड़का है, यह सिरीफ नाम का मेरा सिस्सर है, यह कभी सन्यासी नहीं बनेगा, हाँ, हाँ, गुरुदेब, मैं समझ गया, अब परेशान मत होईए, मैं अभी जाकर, इनके लिए सोने के थाली में, खाने का बंदवस्त करता हूँ, कृष्णा चंद्र, यह आदमी तुम्हारे सभा में काम करता है, जी हाँ, गुरुदेब, यह मिरे रज्जे सभा का विदुसक है, नाम गुपाल है, यह बहुत ही कहनी है, जी हाँ, गुरुदेब, आपसे ही कहे रहे है, उसके बज़ए से मैं बहुत मसीबत से बचा हूँ लो, हो गया, गुपाल इस गुरुदेब को भी खुश कर दिया, अब देन बहर उसी का परसंसा होगा, समझाए, हमें भी मुवन करके सुनना पड़ेगा, हाँ, मंतरी, आप लोग क्या बाते कर रहे हो, हाँ, हम लोग मंतर जब रहे हैं, ओं इंक लिंक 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 ल यह लेजिए, गुरुदेब, यह लेजिए, यह क्या, मैं तो स्रीप अपने सिस्से के लिए बोला था, सोने के थाली में, देने के लिए मुझे नहीं, आपके सिस्सों को सोने के थाली में, और आपको पत्ते में, यह तो गलत है ना, गुरुदेब, किसी को दो नजर से नह देखना चाहिए सुनों तुम लोग मैं आज सामको तुम लोगों को धर्म कथा सुनाऊंगा तुम सब जरूराना ठीक है गुर्देव ठीक है तो फिर अभी हम चलते हैं जा रहे हैं इस पिर्धिवी का सब कुछ भगवान ही स्रिष्टि किये है पेड़ पोधा पहार नदी सगर जीब जंतु जनवार इंसान सभी का कर्मदता भगवान है हम सबक है सभी का जी नहीं गुर्देव सिर्फ आप ही नहीं इस दुनिया की हर इंसान एक दुसरे का सेबक है क्या कह रहे हो तुम ऐसा कोई सबत है तुमारी पास जी हां गुर्देव सबत है मेरे पास एक मचली ने एक बर मेरा जान बचाय था एक मचली तुमारा चान बचाय था कैसे बताओ कुछी दिन पहले मेरे जे सभास घर जा रहा था बजार से एक मचली खरी था मचली जिन्दा था या मरा हुआ तुम चुप हो जाओ उसके बाद क्या हुआ क्या हुआ बताओ उसके बाद घर पहुच कर देखा मेरे पतनी सबजिया काट रही थी खाना बनने में देर था और मुझे भूख लगा था अच्छा अब मैं समझा ओं मुझी उस बगत तुम्हारे समने बरभी नभी मिठा या तूर तूम्हारे समने पेश किया जह नगी नहीं हां नहीं ओ मचली अपने आप को मेरे लिए कुरवान कर दिया मतलब ये है कि जब मेखाना बनने में देखा देर है तब मैं उस मचली को कटकर धोकर तलकर खा लिया पापी कही का, कब इसे में तेरा बात बरदस्त कर रहा हूँ मेरा जी कर रहा है, की तुझे मार दू चूप हो जाओ, चूप हो जाओ, ऐसा नहीं कहते है वो एक सदरन, इंसान है तुम एक ग्यानी, बड़े घर का लरका हो, ऐसा नहीं कहते सच में गोपल, तुम बहुत ज्यादा बोलते हो, जिसे नहीं बोलना चाहिए, उसे भी बोलते हो, तुम्हारा गलती है सच में गोपल, तुम चुपचा बैठो पो, खुब भी सुनो, हमें भी सुनने दो, गुरुदेब अब अब सुरूर किजिये हाँ, गुरुदेब, आप क्या बोल रहे थे? हाँ, क्या में बोल रहा था? वो सेवक हाँ, सेवक, और गोपल भी ठीक कह रहा था, इस दुनिया में हम सब एक दुसरे का सेवक है उपर बले ने सब कुछ हम लोगों के लिए स्रिस्टी किये है इसलिए हमारा भी फर्ज वनता है कि हम भी उपर बले के लिए कुछ करे जैसे बक्रे का बली देते है? नहीं, नहीं, उससे कुछ बड़ा और वो है दान दान देने का वी कोई धरम है अधिक्तम और निम्तम सरिस्ट दान क्या है? अर्थ दान, अन्दान और बस्तर दान हाँ, हाँ, ठीक कह रहा है आप गुरुदेब, मैं ये कहना चाहता हूँ कि बहुत सरा दान के बाड़े मैं सुन लिया हूँ लेकिन ये मेरा अर्थ, इतना सारा अर्थ मैं कहां रखो? कहीं ये भी दान में ना चला जाए गुरुदेब तुछ अर्थ के लिए तुम्हें इतना चिंता है? दो, उसे मैं अपने चोले में रख लेता हूँ इस रचे में कोई चोर नहीं है गुरुदेब अब जो दान के बरे में बोले है उस दान के इलावा और भी बहुत दान है इतर दान, दूध दान अधिकतम है या निमतम है बेशरम, तुझे में रुक गुरुदेब ये देखिए मेरा क्या हल कर दिया अपका शिश्य अपके समने मार दिया गुपल, स्वरमत मच्याओ जाब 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 अबना काम कर जाओ यहां सो जाओ साचमी गुपल, गुरुदेब की बातों की बीच में तुम रहे रहे के तुकावट कर रहे थे इसलिए मार खे हाँ, सही कहे रहे हो मंत्री गुपल, तुम अभी रसोई में जाकर गुरुदेब का खाने का बंदवस्त करो ठीक है महराज महराज, अब सही बिचर नहीं किये है ठीक है, सही समय आने दो अपका वोर उस सिसे का भी चर करके रहूंगा अमुरपती, तुम्हे में पहले समझाय था न कि इतना गुपल साहब है लेकिन सर पे मुकट बनकर क्यों आये है और किस राज्ज के मुकट पहने है ये मुकट कौन दिया है वही गुरुदेब कासिस से मेरे सर पे जुते से मारा है ये, माहाज क्या बने है बुच्छे नहीं, बदले में बुच्छे रसोई में भेज़ दिये है पाट्ली और सब अच्छा अच्छा, वो सब बाते छोरो हलबा जी, हलबा बनाया है ये लिजिए, खा कर देखिए कैसा है बहुत स्वालिस्ट है थोड़ा वार दिजिए ना हाँ, पेट भड़के कालिया में अब मेरे सुने का बंदवस्त कर दो सुभा सुभा उठना है मुझे पुजा पाठ करना है मुझे थोड़ा टेहल के आते हैं ठीक है, चलिए, चलिए, चलिए हाँ, चलिए, चलिए कैसे मचर रहे हो महराज किसने चंद्रे के कुटिया में जो गुरुते पे रहे रहे है सुना हो कि उनके पास बहुत सारे आर्थ है अच्छा समचर लाए हो लेकन ये समचर लाने से पहले ये नहीं सूचे हो तुम कि वहां महराज के पहरी होंगे अगर हम तो लिक अच्छे समचर पकड़ा गए तो क्या साजा मिलेगा पता है तुम्हें हां बोलो वो लोग राज महल में नहीं है तो कहां है वो लोग बगीचे के कुटिया में रहे रहे है वो लोग सन्दैसी है ना इसलिए राज महल में नहीं रहे सकते लेकिन वहाँ हमें को ले जाएगा हाँ ए आदमी ले जाएगा ओक उटिया एही बनाया है वहाँ का रास्ता ये अच्छी दला से पहे जानता है तो देर किस बत की अब ही चलो ये तमाकु बहुत ही अच्छा है इसका खुजबू बहुत अच्छा है जी हाँ गुरुदेब बहुत अच्छा है महाराज गुरुदेब का परसाद तुआ में मिल गया तो फिर हम चलते हैं महाराज हाँ हाँ जाओ प्रणाम गुरुदेब प्रणाम महाराज प्रणाम गुरुदेब जाओ तुम दोनों भी परसाद खालो जी हाँ गुरुदेब आज भजन बहुत ही अच्छा हुआ है हाँ सभी महाराज और गुरुदेब के क्रिप्या है आज परसाद पेद भर के खाये हैं लेकिन उससे ज्यादा अच्छा था हमारा गोपल का मार खाना हाँ हाँ सच बुल रहे हो तुम एक तो बेचरा मार खाया दूसरा महराज के पास अच्छा बनने के लिए बेचरा फास गया गुरुदेती सेबा में हाम एक महराज और गुरुदेत के नगरों में खाड़ा भी नहीं हुए वाड़े बजले में अच्छा अच्छा फाल मिला खाके हम लोग घर जा रहे हैं हां वाज रहा है क कॉपाल तुम सब्सक्राइक हो व देखो हुआ महराज के दोनों मंतरे हैं हो भू चंद्रा और गबू चंद्रा शιαलो टींनों कोईअ पकरते हैं घर नहीं नहीं तो हम लोग डाकू है डाकू बचाओ छोड़ दो और चुप तब हमें मारेश की पड़ लेचल हाँ अगर तीला है तो तो त्या हाल क्या करूंगा पता है तुशे तेरा गलत कच दूंगा मैं समझे नहीं नहीं मत मरना लेचल रहे हैं हम चलो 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 अम किस मुसिबत में पर गया में यह सनासी गुरू देव भी ना सोचा था की खापी कर थोड़ा अरम करूंगा लेकिन उन्हे सरवत पिना है अगर क्या करूं कई से चिलाने की आवाज आ रही है लग रहा है देखता हूं साथ संज बताओ अर्थ कहा है तो तुम लोग क्या चाहते हो लोग चोड़ी करने आये हैं यह जर्वाज जाके बाहर से चुप चुप कर देख रहा था हूं तुम उसे पकड के लिए आये हो अच्छा क्या हो पर नहीं गुपाल अपना दिमंग लगा कर घुसा देता है यह तो डाकू है इन लोगों से बगला लेने का अच्छा मौका है महराज क्या हुआ है यह लोग कौन है यह लोग डाकू है यह लोग गुरुदेब का शिष्चे का अर्थ मांग रहे हैं गुरुदेब के मर्जी से हम कुटिया के आसपास सिना नहीं रखे थे अब इनका क्या क्या जाए गोपाल इनका कुछ नहीं करना होगा महराज गुरुदेब के जोले में जो अर्थ वो दे दी जिए हूँ इसे नसी फटाफैट जोले से अर्थ दे दे पर ना तेरा बली चरह देंगे हम लोग दे अमें अर्थ नहीं पर यह लो ले लो गटा ले लो छलो आर्थ मिल गया हां हां चलो चलो सब चलो चलो गोपाल यह तुम ठीक नहीं किये हो तुम्हारे बजाए से हमारे मेहमान का सरा अर्थ चला गया इसके बजाए से हमारा कितना बेजिती हुआ महराज जब आपका मेहमान आपका बेजिती कर दिये है तब आप उनका रक्षा क्यों करेंगे महराज जो हुआ सही हुआ मतलब ये सिस से पहली ही मुझे मर कर मेरा बेजिती किये है महराज आप मेरे महराज है और मैं अब का प्रजा हूँ प्रजा का बेजिती का मतलब एक राजा का बेजिती है महराज इसलिए अब का बेजिती मैंने ही किया हूँ महराज बेजनती पहले इस सही किये है महराज गोपाल बिलकुल ठीक कह रहा है सच में तुम गोपाल बहुत क्यानी हो सभी आप लोगों का सिर्वाद है